हमारी ताज़ा खबरों के लिए Hindi Dawk को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
अब सीरियल एक ऐसी दुनिया बन गई है जिसमें लोग अपने एंटरटेन के साथ साथ एक नई सीख भी ले रहे हैं और इसी की अपडेट को लेकर आए हैं हम आपके पास। जी हाँ, Sab TV पर प्रसारित होने वाला सबका फेवरेट शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में इन दिनों काफी समय से Sonu का कुछ भी अता पता नहीं है, जिसे हर कोई मिस कर रहा है। यही नहीं, इस बार तो Gokhul Dham की होली का सेलिब्रेशन भी Sonu के बिना मनाया गया। और अक्सर आपने सीरियलों में देखा ही होगा कि अगर कोई Character शो को छोड़ दे तो किसी नए आर्टिस्ट की एंट्री हो जाती है और जिसके बाद सीरियल की स्टोरी थोड़ी बोरिंग सी लगने लगती है। और अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, तो भाई वो इसलिए क्योंकि यही हुआ है सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा में। लेकिन हाँ, ये अलग बात है कि अभी Director ओं ने कहानी में सस्पेंस को बरकरार रखते हुए ये दिखा रहे हैं कि Sonu पढ़ाई में काफी बिजी हैं क्योंकि उनके Exams शुरू होने वाले हैं। लेकिन जनाब, मामला अंदर ही अंदर कुछ अलग ही रूप ले रहा है। जी हाँ, Sonu के Exams तो हो रहे हैं, वो भी रियल वाले। अरे हाँ भाई, इन दिनों Sonu सीरियल से छुट्टी लेकर अपने घर रह रही हैं क्योंकि Sonu के 12th के बोर्ड के Exams चल रहे हैं, जिसके चलते वो लीव पर हैं। और यही नहीं, वो पिंकू के पेरेंट्स की स्टोरी के टाइम से ही लीव पर हैं, क्योंकि जब पिंकू के पेरेंट्स Society में आए थे तो भी Sonu वहां पर नहीं थी। वेल, देखना ये दिलचस्प होगा कि क्या Exams खत्म होने के बाद Sonu फिर से सीरियल का हिस्सा बनती हैं या फिर अब Sonu की जगह होगी किसी नए शख्स की एंट्री। न्यूज रूम से शिल्पी शर्मा की रिपोर्ट।
खबरों को लाइक करें, कमेंट करें, अपने सोशल मीडिया पर शेयर कीजिए और अपनी फेवरेट प्लेलिस्ट में हमारे वीडियो ऐड करें। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज, फॉलो करें हमें ट्विटर और Insta पर।